नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the agriculture Guruji में। मैं रवि बघेल आज आप लोगों के लिए AGRICULTURE SUPERVISOR जो कि अभी राजस्थान में एग्ज़ाम हुआ है, हाल ही में तीन मार्च को जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था, उसकी Answer key लेकर आया हूँ। इस एग्ज़ाम का जहाँ तक है कैंसिल करने का भी चल रहा है क्योंकि कुछ इसमें गड़बड़ी पाई गई है, तो इसलिए हम आंसर शीट लाने में थोड़ी देरी कर रहे थे कि जिससे जो भी फैसला है जल्दी आ जाए। लेकिन फाइनली फिर हमने सोचा कि आंसर शीट दे देनी चाहिए, तो और लोगों ने भी इसकी आंसर शीट जो है अपलोड की हुई है, तो उनकी आंसर शीट और हमारी आंसर शीट तो आप देख लें। आपको जिस क्वेश्चन में भी डाउट लगे तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो देखते हैं हम इसमें पहला क्वेश्चन है हमारा कि पहले जो हमारे शायद कुछ क्वेश्चन हैं वो हिंदी के हैं, तो हम देखेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्निहित शब्द का संधि विच्छेद होगा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा, अंतःधन निहित। इसमें जो है विसर्ग संधि रहेगी। अंतर्निहित शब्द में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि रहेगी। और इसका यदि हम संधि विच्छेद करेंगे दोस्तों तो हो जाएगा अंतःधन निहित। दूसरा क्वेश्चन जो हमारा है, दैत्य धन अरि संधि विच्छेद का सही संधि शब्द है। तो दैत्य धन अरि, इसका यदि हम इसको संधि विच्छेद को जोड़ें तो जो हमारा शब्द बनेगा वो बनेगा हमारा दैत्यारी। तीसरा क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो संतोष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो संतोष शब्द में जो उपसर्ग होता है वो होता है हमारा शम। चौथा क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? इन जो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? प्रत्यय जो है हम जिनको पीछे लगाते हैं और जो हमारा उपसर्ग होता है वो हमेशा शब्द के आगे रहते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा आंसर ए, मौसेरा। मैं यहाँ पर आपको ऑप्शन एक एक पढ़कर नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी हो जाएगी। मैं सोचूंगा कि यहाँ पे 10 से 15 मिनट में जो है आपको 100 क्वेश्चन के आंसर बता दूं। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है लाजवाब शब्द में कौन सा समास है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, अव्ययीभाव समास। आगे देखते हैं, वह कौन सा समास है जिसका उत्तर पद प्रधान होता है किंतु प्रथम पद द्वितीय पद की विशेषता बतलाता है? तो ये किस समास की परिभाषा है? तो ये हमारी कर्मधारय समास की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर सी जो है छठे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है पशु पांशुपण का क्रमशः सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म है। तो इसका आंसर जो है दोस्तों यहाँ पर जो हमने यहाँ पर इसका आंसर नहीं दिया है क्योंकि इसका आंसर सही हमको मिल नहीं पा रहा था। पशु पांशुपण का क्रमशः सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म क्या है, तो ये हम आपको कमेंट में मेंशन कर देंगे इसका आंसर ढूंढने के बाद। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वह है निम्नलिखित में कौन सा शब्द सागर का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर निर्जर।
आगे देखते हैं जो हमारा नवा क्वेश्चन है। नवा क्वेश्चन है यहाँ पर, संपन्न व्यक्ति खाली स्थान की व्यथा नहीं जान सकता। तो इसका आंसर हो जाएगा विपन्न। संपन्न व्यक्ति विपन्न की व्यथा नहीं जान सकता। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन यहाँ पर हो, सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा छत्र छाया। छत्र छाया जो है हमारा एकदम सही आंसर है। अगला हमारा क्वेश्चन है, ग्यारहवा क्वेश्चन जो है, आपकी सौजन्यता बनी रहेगी वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? तो ये हमारा जो आंसर है थोड़ा डाउट में है, लेकिन जहाँ तक जिसका आंसर हमने जो सर्च किया था वो है यहाँ पर क्रिया संबंधी जो है इसमें अशुद्धि है। आगे देखते हैं, सब लोगों से संबंध रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर सार्वजनिक, बी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, डेप्यूटेशन शब्द के लिए उचित पारिभाषिक शब्द है, तो इसका आंसर जो है हमारा बी ऑप्शन होगा, प्रतिनियुक्ति। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, बहुत ही कठिन कार्य करना के लिए वाक्य में सही मुहावरा प्रयोग में लाया गया है, तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा, संस्कृत पढ़ना लोहे के चने चबाना है, कोई आसान काम नहीं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास पंद्रहवा क्वेश्चन, बैल का बैल गया नौ हाथ का पगहा भी गया, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ जो है हमारा ऑप्शन सही होगा सी नंबर, सी ऑप्शन इसका सही होगा, बहुत बड़ा घाटा होना। आगे देखते हैं दोस्तों हम यहाँ पर, अब ये जो पंद्रह क्वेश्चन थे ये हमारे हिंदी से थे, आगे जो हमारे क्वेश्चन है वो थोड़े जीके से हैं। तो यहाँ पर सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है, पद्मश्री कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ब्लू पॉटरी से, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, राजकुमार अजीत सिंह को जोधपुर का राज्य पुनः दिलाने में किसका योगदान सर्वाधिक रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा वीर दुर्गा दास राठौड़, ए ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है, राजस्थान की अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों से होती है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर सी ऑप्शन। तो इसका आंसर दोस्तों यहाँ पर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है हमारा 19 नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? तो अग्नि नृत्य इसका सही आंसर होगा। आगे देखते हैं हम, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? तो इसका आंसर बीकानेर है।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ? तो इसका हमारा ऑप्शन जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा, बिंजौलिया में। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है, राजस्थान की भाषा के लिए राजधानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है, राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर 1985। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, संत गुण सागर व नाम माला किस संत द्वारा रचित है? तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर धन्ना। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे पास मैच द फॉलोइंग का है, सुमेलित करना है हमको। तो इसका जो है हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आप यहाँ पर सुमेलित करके देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी है जो वो सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर 26 नंबर का, एक लिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सही संस्कृत। आगे देखते हैं, बीज व माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएँ हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर सांसी। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सी झील जग मंदिर व जगनिवास के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा जयसमंद झील। आगे देखते हैं, पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण निम्न में से कौन सा है? तो इसका ऑप्शन जो है बी हमारा एकदम सही होगा, मुर्कियां। अगला क्वेश्चन हमारे पास है थर्टी नंबर का, चूप नामक आभूषण का संबंध है? तो इसका आंसर ए जो है, ऑप्शन जो है ए सही रहेगा, दांत। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, गमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों के नेता होता है? तो इसका आंसर जो है हमारा गरासिया रहेगा। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है, कटारगढ़ राजस्थान के किस किले का निवास क्षेत्र है? तो ऑप्शन ए इसका सही होगा, जो कि है कुंभलगढ़, जिस इसका आंसर सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, Central Arid Zone Research Institute is situated in, मतलब कि केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये जोधपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? इसका जो आंसर है वो गायन हो जाएगा। 35 नंबर के क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो निम्नलिखित में से हमें असंगत युग्म को छांटना था, तो ये जो है इसका आंसर हो जाएगा हमारा ग्रीष्म महोत्सव, माउंट आबू। ये जो हमारा आंसर है इसका थोड़ा डाउट में है, तो ये हम आपको कमेंट में करके बता देंगे ढूंढ के। ये इसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है वो है, राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर उड़न गिलहरी पाई जाती है? तो इसका आंसर जो है हमारा हो जाएगा सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है आपका, राजस्थान के लांगुरिया गीतों का संबंध किससे है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैला देवी।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो है अपना आंसर अलवर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही रहेगा। और थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की यदि बात करें तो चंद्रभागा मेला राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही रहेगा, झालावाड़। फोर्टी क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो राष्ट्रीय स्तर का सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सेवर। आगे देखते हैं फोर्टी वन जो है हमारा कम सांद्रता में एट्राजीन का छिड़काव खालिस्तान प्रकार के बाष्पोत्सर्जन रोधी के रूप में कार्य करता है। तो इसका जो आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पर स्टोमेटल क्लोजिंग। तो इसका आंसर जो है हमारा रंध्र बंद करने वाला जो है इसका सही आंसर होगा, डी नंबर का ऑप्शन जो है सही रहेगा। और फोर्टी टू नंबर के क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो आलू की सुसुप्तावस्था को दूर करने के लिए काम में आने वाला रसायन निम्न में से कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा थायोयूरिया। आगे देखते हैं हम निम्न में से कौन से प्रकार के उर्वरक सामान्यतः भारत विदेश में निर्यात करता है? तो पोटाश वाले इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर का अंश कितना प्रतिशत होता है? तो बारह प्रतिशत जो है हमारा सल्फर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, राजमा की फसल के लिए संस्तुत नत्रजन की मात्रा कितनी है? तो साठ से सत्तर किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इसका सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, खरपतवार नियंत्रण हेतु ब्राउन मैन्योरिंग जो कि एक विधि है कौन सी फसल के लिए सामान्यतः अपनाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा धान की सीधी बुआई। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है, तो इसका आंसर सही रहेगा एक लाख लीटर। आगे देखते हैं, लवणीय मृदाओं को किस विधि से सुधारा जा सकता है? तो जो लवणीय मृदाएं होती हैं हमारी उसमें किस विधि से हम सुधार सकते हैं? जो एसिडिक होती हैं उसमें तो हम जिप्सम का प्रयोग करते हैं और जो हमारी बेसिक होती हैं उसमें हम चूने का प्रयोग करते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा हमारा वो रहेगा आपका पायराइट का प्रयोग, या फिर किस विधि के द्वारा पूछा जा रहा है तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा आपका निस्पंदन विधि। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, जलवायु परिवर्तन से क्या अभिप्राय है? तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा लंबे समय तीस वर्ष से अधिक के मौसम में बदलाव। आगे देखते हैं, फिर पूछा गया आपसे मृत्तिका कणों का व्यास का होता है, ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा zero point zero zero two M M से कम। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है फिफ्टी वन नंबर का क्वेश्चन, अमोनियम सल्फेट उर्वरक की तुल्यांकी अम्लीयता क्या होती है? तो वन वन जीरो इसका सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न फास्फोरस उर्वरकों में से कौन सा अम्लीय मृदा में उपयोग हेतु उपयुक्त है? तो इसका रॉक फॉस्फेट सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टी थ्री नंबर के क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो जो है वो निम्न में से कौन सा द्विवर्षीय खरपतवार का उदाहरण है? तो इकोरियम इंटाइवस, जिसका कि कॉमन नेम चिंकोरी है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन 54, यहाँ पर थोड़ा ये जो पिक हमने ली है थोड़ी बेकार हो गई है तो आप इसको समझ लें, हम बोलते जाएंगे तो आप देख लें। 54 नंबर का क्वेश्चन जो है इसका ये जो है हमारा कक्षस्थ कलिकाओं का शाखाओं में बढ़वार कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शाखा निकलना, ब्रांचिंग कहते हैं इसको हम। अगला क्वेश्चन हमारे पास है जो है वह संकुल मक्का के प्रमाणित बीज उत्पादन हेतु न्यूनतम पृथक्करण दूरी होनी चाहिए, तो इसका जो आंसर है वो 100 मीटर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन हमारे पास है जिया मेज एवर्टा खाली स्थान का वानस्पतिक नाम है, तो ये जो हमारा जिया मेज एवर्टा है ये हमारा पॉपकॉर्न का नाम है, खाली पॉपकॉर्न का वानस्पतिक नाम है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है निम्न में से कौन सा पोषक तत्व क्लोरोफिल का अवयव है, तो इसका आंसर जो है हमारा मैग्नीशियम हो जाएगा। आगे देखते हैं, अवनालिका क्षरण खाली स्थान की बढ़ती अवस्था है, तो अवनालिका क्षरण जो है हमारी वो रिल एरोजन की, जब रिल बड़ी हो जाती है तो उसे हम गली कहते हैं, इसलिए किसकी बढ़ती अवस्था है, तो रिल एरोजन की जो है बढ़ती अवस्था है अवनालिका क्षरण। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वह पोषक तत्व जो स्टोमेटा की गति और पौधों की कोशिकाओं की स्पीसी को बनाए रखता है, तो इसका आंसर पोटेशियम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है मक्का की दो पंक्तियों के मध्य उड़द की एक या दो पंक्तियां लगाना उदाहरण है, तो इसे हम कंपेनियन क्रॉप्स कहते हैं, ये ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है 61 नंबर का, वो है हमारा दुर्गापुरा मधु किस फसल से संबंधित किस्म है, तो ये खरबूजे की किस्म है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है अंगूर में संघाई की कौन सी विधि से सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो जो पंडाल विधि है वो इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है राजस्थान के किन जिलों में किन्नों का अधिकतर उत्पादन होता है, तो गंगानगर व हनुमानगढ़ इसका सही आंसर चला जाएगा। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है 64 नंबर का, खजूर का प्रसारण किसके द्वारा होता है, तो ऑफशूट्स इसका सही आंसर रहेगा, सी ऑप्शन इसका सही रहेगा, तने के बिना ऑफशूट। 65 नंबर के क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो यह हमारा क्वेश्चन जो है वो है राजस्थान में अनार की कौन सी बहार सबसे उपयुक्त है, तो मृग बहार इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यदि हम देखें तो अफ्रीकन मैरीगोल्ड का वानस्पतिक नाम क्या है, तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा टैगेटस इरेक्टा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं निम्न में से कौन सी विधि को सघन बागवानी कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ट्रक गार्डनिंग। अगला क्वेश्चन हमारे पास है चूर्णी फफूंद कौन से फल की प्रमुख व्याधि होती है, इसका आंसर हो जाएगा हमारा उपरोक्त सभी।
सिंदूरी किसकी किस्म है? तो जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा सही रहेगा, अनार। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, आम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? तो इसका आंसर हमारा उत्तर प्रदेश हो जाएगा। 71 नंबर के क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो गुलाब की खेती क्षेत्र में छटाई का समय, तो इसका जो आंसर है वो हमारा अक्टूबर नवंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है 72 नंबर का, जैम बनाने के लिए कौन सा फल उपयुक्त रहता है? तो इसका जो है हमारा जैम बनाने के लिए कौन सा फल, देखिए जेली के लिए तो सबसे अच्छा अमरूद होता है, लेकिन यहाँ पर जैम का पूछा गया है तो मीठी नारंगी जो है यहाँ पर सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा फल विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो इसमें जो है हमारा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो यहाँ पर देखिए बारबाडोस जो चेरी होता है उसमें तो सबसे अधिक विटामिन सी होता है, लेकिन यहाँ पर आंवला भी आपका आंसर जा सकता है, तो इस क्वेश्चन को हम कमेंट में डिस्कस कर लेंगे। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है आम की बोनी किस्म कौन सी है? तो इसका आंसर जो है दोस्तों आम्रपाली हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भारत में किस फल का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो इसका आंसर हमारा केला हो जाएगा। आ, केले का उत्पादन सर्वाधिक होता है, जबकि एरिया की यदि बात की जाए तो वो है हमारा आम का। भारत में आम का एरिया सर्वाधिक है और उत्पादन में यदि बात की जाए तो केले का उत्पादन सर्वाधिक होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, गरीब आदमी का संतरा किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर आपका टमाटर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो विंटर चेरी के नाम से कौन सा औषधि पौधा जाना जाता है? तो अश्वगंधा इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है 78 नंबर का कि ग्लेडियोलस फूल को क्या कहते हैं? जो ग्लेडियोलस का फूल होता है उसको हम क्या कहते हैं? फ्लोरोसेंस की यहाँ पर बात की जा रही है तो उसको हम स्पाइक कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, हेड किस फसल का आर्थिक भाग है? तो इसका आंसर हमारा कैबेज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, खीरा वर्गीय फसलों में पादप हार्मोन का सेक्स फॉर्म बदलने के लिए कब छिड़काव करते हैं? तो ये जो है हमारा टू टू फोर सच्ची पत्ती अवस्था इसका जो है आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है 81 नंबर का, भेड़ में समागम की क्रिया को क्या कहते हैं? तो जो भेड़ में जो समागम होती है उसको हम टपिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि Avikalin is a breed of, जो अविकालिन है वो किसकी ब्रीड है? तो इसका आंसर हो जाएगा भेड़ की। जो अविकालिन है वो हमारी भेड़ की नस्ल है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, किस पशु के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है? तो इसका आंसर जो है हमारा हो जाएगा ऊँटनी। कैमल के दूध में जो है इंसुलिन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, रट और मस्त is present in which species of animal? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा कैमल। मतलब रट या मस्त अवस्था किस पशु में देखने को मिलती है? तो ऊंट में देखने को मिलती है। अगले क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो पशु में गलघोंटू बीमारी का कारण क्या है? जो हमारा पशु में गलघोंटू होता है वो किससे होता है, उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है? तो वो है हमारा बैक्टीरिया से होता है, जीवाणु इसका सही आंसर है।
अगले क्वेश्चन की हम बात करें तो दुग्ध बुखार बीमारी का कारण क्या है? तो ये जो हमारी दुग्ध बुखार मिल्क फीवर होता है ये उपापचयी हो जाती है। इसमें जो है हमारा क्या उपापचय के कारण दुग्ध बुखार आ जाता है, मिल्क फीवर आ जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, पशुओं में खुरपका मुंहपका बीमारी का कारण क्या है? तो ये जो है विषाणु जनित रोग होता है, खुरपका मुंहपका, एफएमडी जैसे हम कहते हैं, फुट एंड माउथ डिसीज जिसको इंग्लिश में बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस बीमारी में पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता? तो एंथ्रेक्स इसका सही आंसर जाएगा। आगे देखते हैं, दूध में स्ट्रिप कप टेस्ट द्वारा किस बीमारी का पता लगाया जाता है? तो मैस्टाइटिस जो है आ, होती है एक बीमारी हमारे पशुओं में, तो उसका स्ट्रिप कप टेस्ट उसका पता लगाने के लिए हम करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, गाय के दूध का पीला रंग क्या किसके कारण होता है? तो कैरोटीन एक वर्णक है जिसके कारण गाय के दूध का पीला रंग होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा 91 नंबर का क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, ये हम सबको पता है कि करनाल हरियाणा में स्थित है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, दूध में उपस्थित वसा का पता किस विधि द्वारा लगाया जाता है? तो दूध में उपस्थित वसा का पता किस विधि द्वारा लगाया जा, लगाया जाता है? तो ये जो है हमारा गर्बर विधि है जिसके द्वारा कि दूध में उपस्थित वसा का पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, टोंड दूध, दूध में उपस्थित वसा व एसएनएफ की प्रतिशत मात्रा होती है। तो जो है टोंड में जो हमारा फैट रहता है वो हमारा तीन प्रतिशत रहता है, और यदि एसएनएफ की बात करें सॉलिड नॉट फैट की, तो ये जो है हमारा eight point eight five percent जो रहता है, तो ए ऑप्शन जो है हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल भारवाहक के लिए जानी जाती है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा नागौरी, डी ऑप्शन यहाँ पर सही रहेगा। अब वयस्क गाय का स्थायी दंत सूत्र क्या है? तो ए ऑप्शन यहाँ पर जो है सही रहेगा। आप देख लें दंत सूत्र का मतलब दंत सूत्र जो होता है गाय का हमारा यही रहता है, ए ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। जिसने भी ए ऑप्शन टिक किया होगा वो एकदम सही होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, वसा की मात्रा भैंस की किस नस्ल में सर्वाधिक पाई जाती है? तो भदावरी, भदावरी में लगभग तेरह प्रतिशत जो है वसा पाई जाती है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है? देखिए मुर्रा भैंस की नस्ल है, सूरती भी है, नीली रावी भी है, तो यहाँ पर कौन सी जो राठी है वो भैंस की नस्ल नहीं है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। हसियाकार सींग भैंस की किस नस्ल का प्रमुख लक्षण है? तो जो है हमारी सूरती के जो हसियाकार सींग होते हैं, तो आंसर यहाँ पर क्या चला जाएगा, सूरती। 99 नंबर क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो भारत की बकरियों की सबसे बड़ी नस्ल कौन सी है? तो जमुनापारी जो है सभी बकरियों में सबसे बड़ी होती है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा 100 नंबर का क्वेश्चन, राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो ये मखदूम में स्थित है। National goat research institute Makhdoom में स्थित है। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ यहीं पर हमारा समाप्त होता है। सौ क्वेश्चन जो है AGRICULTURE SUPERVISOR में पूछे गए थे, तो आप लोगों ने कितने अटेम्प्ट किए हैं और कितने आपके सही हैं वो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो से रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप हमारे WhatsApp number nine nine eight one zero six five five four seven या फिर nine seven five three nine six two one zero two पर हमें व्हाट्सअप पर द AGRICULTURE GURUJI लिखकर आपका कमेंट हमें शेयर कर सकते हैं। आपका जो भी डाउट है आप हमें बताइए, हम उसको सॉल्यूशन निकालने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बार मैं फिर कहूँगा आपसे कि आपको यदि इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत।